इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे पैटर्न्स के बारे में, ठीक है। तो ये पैटर्न्स प्रोग्राम बनाएंगे हम, ठीक है। प्रोग्राम के थ्रू जो ये पैटर्न्स दिख रहे हैं, ये डिफरेंट डिफरेंट पैटर्न्स हैं, ट्रायंगल के और पिरामिड के, स्टार के थ्रू, नंबर के थ्रू, जो भी ये पैटर्न्स हैं डिफरेंट डिफरेंट, इनको बनाना सीखेंगे, ठीक है। तो इनको बनाने में जो हम इस्तेमाल करते हैं वो होते हैं हमारे लूप्स, ठीक है, फॉर loop या वाइल loop. तो मेनली हम मेनली इन पैटर्न्स को बनाने का जो पर्पज़ है वो यही है कि जो हमारे लूप्स हैं उनकी जो हमारी प्रैक्टिस है बहुत अच्छी हो जाए, क्योंकि इसमें हम नेस्टेड फॉर लूप्स का इस्तेमाल करते हैं इन पैटर्न्स को बनाने के लिए, ठीक है। तो उनके ऊपर जो है हमारी कमांड हो जाए, हमें अच्छे से जो नेस्टेड फॉर लूप्स हैं, ठीक है, उनके कंसेप्ट हमें अच्छे से क्लियर हो जाएं, इसीलिए हम लोग इन पैटर्न्स के जो प्रोग्राम हैं उनको बनाते हैं, ठीक है। तो शुरू करते हैं अपने प्रोग्राम को, ओके। तो सबसे पहले हमारे पास ये प्रोग्राम है यहाँ पे, ठीक है। तो इसमें हम सीखेंगे सिंपल एक लाइन को प्रिंट करना, ठीक है। अगर हम इसको रन करते हैं इस प्रोग्राम को तो देखते हैं क्या आउटपुट आता है, ठीक है। तो जो स्टार्स हैं वो कुछ इस तरीके से प्रिंट हो गए, एक दो, one two three four five, five star print हो गए, ठीक है। लूप जो हमें मालूम है ये कहाँ से चलता है, ये उसका स्टार्ट है, आई की स्टार्टिंग वैल्यू क्या है, वन है, और कहाँ तक चलेगा ये लूप, ये सिक्स से जब तक कम रहेगी आई की वैल्यू, ठीक है, यानी फाइव तक, ओके। और कितने ये स्टेप की वैल्यू है हमें मालूम है ये, ओके। तो ये कितने इंक्रीमेंट हमने लगाया है इसमें, वन का लगाया है, तो एक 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 इंक्रीमेंट होता रहेगा, वन, फिर अगली बार टू, फिर थ्री, फिर फोर, फिर फाइव, ठीक है। तो इस तरीके से प्रिंट हो गया, ओके। तो ये स्टार जो है इस तरीके से प्रिंट हुए, हमें वर्टिकली प्रिंट हो गए। अगर हमें हॉरिजॉन्टली चाहिए होते, ये अगर हम इनको चाहते कि ये एक ही लाइन में प्रिंट हो, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ता, उसके लिए हमें करना पड़ता है यहाँ पे लिखना पड़ता है एंड इक्वल टू और ये इस तरीके से लिखना पड़ता है। अब ये जो स्टार होंगे, जो भी हम यहाँ पे कोई भी कैरेक्टर डाल सकते हैं, स्टार के अलावा कुछ भी डाल सकते हैं हम यहाँ पे, जैसे मैं एम्परसेंड डाल देता हूँ, एंड डाल देता हूँ, तो ये अब एक लाइन में प्रिंट होंगे, ओके। ये देखिए एक लाइन में प्रिंट होंगे, ठीक है। तो ये फ़र्क है। अगर हमें उन्हें वर्टिकली चाहिए तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें करना पड़ेगा यहाँ पे सिंपली हम हम सिंपली क्या कर देते हैं, प्रिंट लिख देते हैं ना। तो यहाँ पे एक्चुअली में वो स्टेटमेंट जो है वो कुछ इस तरीके से लिखी होती है, ठीक है। ये देखिए, ठीक है ना, इस तरीके से वर्टिकली ये प्रिंट हो गया, ठीक है। तो हम हम स्टेटमेंट लिखते हैं कुछ ऐसे, प्रिंट और इस तरीके से हम लिखते हैं, इस तरीके से लिखते हैं। तो ये जो स्टेटमेंट है ये इस स्टेटमेंट के बराबर है, यानी कि ये वाली जो स्टेटमेंट है बाद में इस स्टेटमेंट में कन्वर्ट हो जाती है। ओके, तो इसके लिए हमें ये लिखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जब हमें ये सारे स्टार्स एक लाइन में चाहिए, यानी कि हॉरिजॉन्टली चाहिए, ठीक है, तो उसके लिए हमें फिर ये डिफाइन करना पड़ता है, एंड की वैल्यू को बताना पड़ता है कि यहाँ पे इस तरीके से इसको ब्लैंक करना पड़ता है। नहीं तो यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट समझ, बाय डिफ़ॉल्ट जो एंड की वैल्यू है वो स्लैश एन, ठीक है, न्यू लाइन कैरेक्टर सेट रहती है। ओके, तो ये बेसिक सा कंसेप्ट है, इसको समझने के लिए हमने ये एग्जांपल यहाँ पे दिया है। ओके, अब हम चलते हैं अपने प्रोग्राम्स के बारे, प्रोग्राम्स के ऊपर जो हमें बनाने हैं। ठीक है, तो कोई भी पैटर्न हम ले सकते हैं। जैसे सपोज़ करो अगर हमें बेसिक इस पैटर्न से स्टार्ट करना है स्टार्स के, ठीक है, तो हम कैसे बनाएंगे उसे। कोई भी पैटर्न अगर हमें प्रिंट करना है तो उसकी ट्रिक है, उसकी ट्रिक ये है कि उसमें दो loop अगर हमारे इस्तेमाल हो रहे हैं तो सबसे पहले देख लो उसमें रोज़ कितनी है। जैसे इस पैटर्न में कितनी रोज़ है, one two three and four and five, five rows है। इसका मतलब जो हमारा आउटर loop है वो कितने टाइम्स चलना चाहिए, फाइव टाइम्स चलना चाहिए। ओके, उसके बाद इसमें देखिए कॉलम कितने हैं, one two three four five, ठीक है। लेकिन हर रो में क्या है, कॉलम क्या हो रहे हैं, इंक्रीज हो रहे हैं। पहली वाली रो में कॉलम वन था, फिर इसमें टू हो गए, फिर थ्री हो गए, फिर फोर हो गए, फिर फाइव हो गए। तो जो इनर loop होता है वो क्या कंट्रोल करता है, कॉलम, कॉलम को प्रिंट करता है, कॉलम्स को कंट्रोल करता है, ठीक है। तो और वो भी कैसे, अ, कैसे हो रहे हैं, ये इंक्रीज़ हो रहे हैं, ठीक है। तो हमें कुछ उसकी वैल्यू इस तरीके से एडजस्ट करनी पड़ेगी कि वो इंक्रीज़ होती रहे, हमारे कॉलम जो है नंबर ऑफ़ कॉलम इंक्रीज़ होते रहे हर रो के साथ, ठीक है। तो ये इसकी ट्रिक है, अ, इसको अगर हम ध्यान में रखते हैं तो हमारे जो पैटर्न है बहुत ईजिली बन जाता है। ओके, इसमें हम नेस्टेड लूप्स इस्तेमाल करेंगे। ओके, ठीक है, तो यहाँ पे हमारा ये कोड है। अब इसको एक बार रन करके देख लेते हैं कि ये क्या प्रिंट करेगा। ओके, तो ये देखिए ये पैटर्न यहाँ पे बन गया है, ठीक है। और ये, ये इसका कोड है यहाँ पे। तो ये यहाँ पे हमने डबल लूप्स इस्तेमाल किए हैं। देखिए एक for loop ये है और ये एक इंटरनल for loop है, ठीक है। तो ये नेस्टेड for loop है। ओके, तो ये कैसे काम कर रहे हैं, दोनों loop मिलके किस तरीके से काम कर रहे हैं और किस तरीके से पैटर्न को प्रिंट कर रहे हैं, इसको हम समझ लेते हैं। ओके, तो ये देखिए यहाँ पे इसको ड्राई रन कर लेते हैं, हमें समझ में आ जाएगा कैसे काम करता है। ओके, ये आई की वैल्यू और ये यहाँ पे जे की वैल्यू, ठीक। अब फर्स्ट टाइम जब ये आउटर loop आपका चलेगा, ठीक है, हमें loop के बारे में बेसिक नॉलेज तो है ही कि स्टार्टिंग वैल्यू जो ये for loop है आई की, इसमें ये आई की स्टार्टिंग वैल्यू वन होगी और कहाँ तक चलेगा ये loop, सिक्स से एक कम तक, यानी कि फिफ्थ तक चलेगा। और स्टेप की क्या वैल्यू हमने यहाँ पर डिसाइड की है, वन, ठीक है। तो वन वन स्टेप करके वैल्यू आई की बढ़ती जाएगी, पहले वन है, फिर टू होगी, फिर थ्री होगी। ओके, अब I one है, ओके, वन जो है सिक्स से छोटा है, ठीक है, यहाँ से फिर ये अंदर आ गया, ठीक है, फिर यहाँ पे आएगा जे इन रेंज, जे की स्टार्टिंग वैल्यू हमने क्या रखी है, जो आई की वैल्यू है, यानी कि आई की वैल्यू क्या है, वन है, तो जे की यहाँ पे देखते हैं आई की वैल्यू वन है तो जे की स्टार्टिंग वैल्यू भी क्या है, वन है। ओके, उसके बाद वन है तो वन जो है जीरो से अभी बड़ा है, ठीक है, तो बड़ा है तो ये चलेगा, तो चलेगा यानी कि यहाँ पे ट्रू जनरेट हो गया, यहाँ पे यहाँ पे ट्रू जनरेट हो गया, ट्रू रिजल्ट जनरेट हुआ तो ये अंदर आ गया, अंदर आया तो इसने क्या प्रिंट किया, ये स्टार प्रिंट कर दिया यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे हम स्टार प्रिंट कर दिया। और उसके बाद यहाँ पे हमने डिस्कस किया था एंड इक्वल टू ब्लैंक है, तो ब्लैंक है तो जो नेक्स्ट स्टार प्रिंट होगा वो कहाँ पे प्रिंट होगा, वो यहीं पे प्रिंट होगा। ओके, तो अब यहाँ से क्या होगा, अभी क्या है, पहले ये loop चलेगा पूरा, ठीक है, तो उसके बाद क्या हुआ, यहाँ से जब ये स्टार प्रिंट हो गया यहाँ पे, उसके बाद ये loop की आई की जो जे की वैल्यू है ये फिर क्या होगी, माइनस वन होगी, माइनस वन हो जाएगी तो आ, क्या वैल्यू थी इसकी, वन थी, तो वन माइनस वन यानी जीरो, तो जीरो जीरो से छोटा नहीं है, ठीक है, ये loop यहाँ पे, ये वाला loop जो है यहाँ पे इस कंडीशन में टर्मिनेट हो जाएगा। उसके बाद फिर कंट्रोल कहाँ आएगा, यहाँ पे आएगा। इस प्रिंट ब्लैंक लाइन का मतलब है कि जो आपका कर्सर है, जो इस लाइन पे कर्सर है, यानी कि जो ये कर्सर है सपोज करो, ये कहाँ आ जाएगा, नेक्स्ट लाइन में आ जाएगा। ओके, ये कहाँ आ जाएगा, आपकी नेक्स्ट लाइन में आ जाएगा। ओके, अब नेक्स्ट लाइन पे आने के बाद जब कर्सर जो है यहाँ से निकल के कहाँ आ गया, नेक्स्ट लाइन पे आ गया, ये कर्सर यहाँ पे आ गया। ओके, तो ये आई की जो वैल्यू है ये अब क्या होगी, बढ़ेगी, बढ़ेगी, बढ़ेगी तो यानी कि अब आई की लास्ट वैल्यू क्या थी, वन थी, अब क्या हो जाएगी, टू हो जाएगी। कितनी हो जाएगी, टू हो जाएगी। ओके, टू हो जाएगी। फिर टू सिक्स से आपका कितना है, छोटा है, यस, यहाँ पे भी क्या हो गया आपका टू जनरेट हुआ, फिर ये अंदर आया, यहाँ पे इसको एक और loop मिला, ठीक है, तो यहाँ पे जे की स्टार्टिंग वैल्यू फिर क्या हो जाएगी, जो आई की स्टार्टिंग वैल्यू है, तो आई की जो इस समय वैल्यू है वो क्या है, टू है, तो जे की वैल्यू क्या हो गई, टू। ओके, अब टू क्या है आपका, जीरो से बड़ा है, यस, फिर यहाँ पे अंदर आया, फिर यहाँ पे क्या प्रिंट करेगा ये, अब कर्सर क्योंकि नेक्स्ट लाइन में आ चुका था तो यहाँ पे क्या प्रिंट होगा, यहाँ पे प्रिंट होगा आपका स्टार प्रिंट हो जाएगा यहाँ पे एक स्टार प्रिंट हो गया। उसके बाद क्या हुआ, फिर जे की वैल्यू क्या हो जाएगी, एक माइनस हो जाएगी, यानी कि टू थी तो टू माइनस वन वन हो जाएगा। ओके, वन क्या है, ज़ीरो से बड़ा है, यस, यहाँ पे भी ट्रू जनरेट हो जाएगा। फिर फिर ये यहाँ पे कंट्रोल अंदर आएगा, फिर यहाँ पे एक और स्टार प्रिंट कर देगा। ओके, इस तरीके से। अभी क्योंकि ये एक ही लाइन में प्रिंट हो गया, इसको हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया क्योंकि यहाँ पे ब्लैंक है, new end of line character हमने यहाँ पे इस्तेमाल नहीं किया है। ठीक है, ठीक है, अगर यहाँ पे इस तरीके से लगा होता ये एंड ऑफ लाइन कैरेक्टर तो ये स्टार नेक्स्ट लाइन में प्रिंट होता है। ठीक है, तो हमने ये इस्तेमाल नहीं किया तो इसका मतलब कि ये एक लाइन में प्रिंट करना है। और यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट हमने कुछ लिखा नहीं है तो यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट क्या है, यहाँ पे इस तरीके से एंड की वैल्यू क्या है आपकी, ये है। अगर हमने कुछ मेंशन नहीं किया है, ठीक है, ठीक है, तो यहाँ पे जो बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू है एंड की वो आपकी ये है। ठीक है, तो आप चाहे तो ऐसे लिख लो और चाहे तो इसको ब्लैंक छोड़ दो। ठीक है, अगर आप ब्लैंक छोड़ते हो तो इंटरनली वो लाइन इस लाइन में कन्वर्ट हो जाएगी। ठीक है, तो इसलिए हमने इसको ब्लैंक ही छोड़ रखा है। ओके, उसके बाद क्या है कि जे की वैल्यू जो वन थी वो क्या हो गया, प्रिंट हो गया। उसके बाद क्या हुआ, फिर ये ज़ीरो एक और उसमें रिड्यूस हुआ, माइनस हुआ तो ज़ीरो हो गया, तो यहाँ पे कंडीशन फॉल्स हो गई। ये वाला जो loop है ये ब्रेक हो गया, आपका टर्मिनेट हो गया। उसके बाद क्या हुआ, फिर ये ऊपर गया, कंट्रोल यहाँ पे आया, यहाँ पे कर्सर था आपका इस लाइन पे और वो नेक्स्ट लाइन में चला गया कर्सर। ठीक है, ठीक है, तो लाइन चेंज हो गई। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद क्या हुआ, आई की वैल्यू फिर क्या हुआ आपकी फिर बढ़ गई। लास्ट वैल्यू थी टू, ये कितनी होगी अब थ्री हो गई। ठीक है, ये हम ड्राई रन कर रहे हैं, केस देख रहे हैं कि आई और जे की वैल्यू कैसे कैसे चेंज हो रही है। थ्री थ्री ठीक है, थ्री जो है आपका सिक्स से छोटा है, फिर अंदर आया, फिर जे, फिर जे की स्टार्टिंग वैल्यू जो आई की वैल्यू होगी यानी कि थ्री। ओके, थ्री जीरो से बड़ा है, यस, अंदर आ गया यहाँ पे, यहाँ पे क्या प्रिंट हो जाएगा, स्टार, स्टार प्रिंट हो गया एक और। ठीक है, फिर यहाँ पे क्या हुआ, ये जे की वैल्यू एक घटेगी, थ्री थी तो कितनी हो जाएगी अब टू हो जाएगी। टू भी जीरो से क्या है, बड़ा है, टू क्या है आपका जीरो से बड़ा है, तो बड़ा है तो यानी कि करेक्ट यहाँ पे ट्रू जनरेट हो गया, तो यहाँ पे अंदर आ गया, तो यहाँ पे एक और स्टार प्रिंट हो जाएगा। ओके, उसके बाद फिर क्या हुआ, फिर एक और जो है जे की जो लास्ट वैल्यू थी उसमें एक और डिक्री, एक और वैल्यू डिक्रीज हुई, यानी कि क्या हुआ, टू माइनस वन वन हो गया यहाँ पे, वन जीरो से बड़ा है। ठीक है, और फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक और स्टार प्रिंट हो जाएगा, एक और स्टार प्रिंट हो गया, ओके। उसके बाद फिर एक और वैल्यू रिड्यूस हुई इसमें, माइनस हुई वन में, तो वन माइनस वन जीरो और जीरो जीरो से छोटा नहीं है, तो यहाँ पर ये वाला जो loop है फिर दोबारा क्या हो गया, टर्मिनेट हो गया। उसके बाद कंट्रोल इस लाइन में आएगा, कर्सर को इस लाइन से उठा के नेक्स्ट लाइन में पहुँचा देगा, ठीक है। कर्सर अब यहाँ पे है इस लाइन में, ओके। उसके बाद फिर ये यहाँ पे आएगा, आई की वैल्यू जो लास्ट वैल्यू थी उसमें क्या होगा, इंक्रीज इंक्रीमेंट होगा, यानी कि थ्री थी तो लास्ट वैल्यू अब क्या हो जाएगी, फोर हो जाएगी, ओके। फोर होगी तो फोर क्या है, सिक्स से छोटी है, यस, फिर अंदर आ गया। फिर फिर दोबारा ये आई की फोर वैल्यूज़ के लिए, जैसे आई की थ्री वैल्यूज़ के लिए ये loop चला था, वैसे ही ये जे की फोर वैल्यूज़ के लिए, वही आई की फोर वैल्यूज़ के लिए ये पूरा पूरा loop आपका चलेगा, ठीक है। तो स्टार्टिंग वैल्यू क्या होगी जे की, वो फोर होगी जो आई की है, ठीक है। तो इस तरीके से इसमें केस बढ़ेंगे। अब फोर है तो फोर क्या होगा, जीरो से बड़ा है, यस, फिर एक स्टार प्रिंट हो जाएगा यहाँ पे नेक्स्ट लाइन में, ठीक है। यहाँ पे एक स्टार प्रिंट हो गया, फिर एक वैल्यू डिक्रीज होगी फोर माइनस वन, ठीक है। कंट्रोल यहाँ से घूम के यहाँ ऊपर चला जाएगा, माइनस वन हो जाएगा यानी थ्री हो जाएगा, थ्री जीरो से बड़ा है, यहाँ पे चेकिंग होगी, यस, फिर यहाँ पे एक और स्टार प्रिंट हो जाएगा, ओके। उसके बाद क्या होगा, फिर एक और वैल्यू यहाँ पे थ्री माइनस वन कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, टू हो जाएगा तो टू हो जाएगा तो यहाँ पे फिर क्या हो जाएगा, एक और स्टार प्रिंट हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे एक और स्टार प्रिंट हो जाएगा, ओके। फिर टू के बाद फिर यहाँ से कंट्रोल यहाँ से जाएगा ऊपर, फिर एक और माइनस हो जाएगी वैल्यू यहाँ पे जे की, वन हो जाएगा, वन जीरो से बड़ा है, यस, फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक और स्टार प्रिंट हो जाएगा, ओके। उसके बाद फिर इसकी वैल्यू कितनी होगी, जीरो होगी। अब जीरो जीरो से बड़ा तो है नहीं, जे की वैल्यू लास्ट वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी, जी और जीरो जीरो से बड़ा नहीं है तो ये वाला जो loop है फिर दोबारा क्या हो जाएगा, टर्मिनेट हो जाएगा, ओके। टर्मिनेट होने पे कंट्रोल यहाँ आएगा, कंट्रोल के बाद ये जो लाइन है ये क्या करेगी, कर्सर को यहाँ से उठा के नेक्स्ट लाइन में पहुँचा देगी, ओके। नेक्स्ट लाइन में पहुँचा देगी। उसके बाद आई की जो वैल्यू थी लास्ट वैल्यू, फिर उसमें एक और इंक्रीमेंट हो जाएगा, वो क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगी। अब फाइव हो जाएगी तो आपका ये फाइव के लिए क्या होगा, पूरा का पूरा उसी तरीके से पूरा का पूरा ये क्या होगा, रन होगा, ओके। इसको भी हम देख लेते हैं। अब आई की वैल्यू फाइव है, फाइव सिक्स से छोटा होता है, यस, फिर क्या होगा, फिर अंदर आएगा कंट्रोल, उसको एक और इनर loop मिल गया, ठीक है। फिर जे की वैल्यू वही हो जाएगी जो आई की है, फाइव, फाइव जीरो से बड़ा है, यस, फिर क्या होगा, अंदर आएगा एक स्टार यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा, ओके, प्रिंट हो गया स्टार। उसके बाद फिर आई की जे की वैल्यू जो है एक कम होगी, यानी कि फोर हो जाएगी, फोर हो जाएगी तो फोर जीरो से बड़ा है, यस, फिर कंडीशन यहाँ पे फिर क्या हो जाएगा, ये लाइन फिर क्या करेगी, एक स्टार और यहाँ पे प्रिंट कर देगी, ओके, फिर उसके बाद फिर यहाँ से जो है कंट्रोल ऊपर जाएगा, फिर जे की वैल्यू एक और माइनस हो जाएगी, यानी थ्री हो जाएगी, माइनस वन है ना यहाँ पे स्टेप, तो थ्री फिर जीरो से बड़ा है, ठीक है, तो यहाँ पे एक और स्टार यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा। फिर यहाँ पे जे की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू हो जाएगी, टू जीरो से बड़ा है, बड़ा है तो यहाँ पे फिर क्या होगा, यहाँ पे एक और स्टार प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। फिर जे की वैल्यू कितनी हो जाएगी अब, फिर हो जाएगी वन, वन जीरो से बड़ा है तो जीरो से बड़ा है तो यहाँ पे फिर दोबारा टू जनरेट होगा और ये लाइन प्रिंट करेगी आपके एक और स्टार को, ओके। उसके बाद फिर जे की वैल्यू क्या हो जाएगी, एक और घटेगी, वन में से एक और घटेगा, कितना हो जाएगा जीरो, और जीरो जीरो से बड़ा नहीं है तो ये loop फिर दोबारा क्या हो जाएगा, टर्मिनेट हो जाएगा। उसके बाद फिर ये लाइन मिलेगी, ये लाइन क्या करेगी, कर्सर को उठाएगी यहाँ से और कर्सर को यहाँ डाल देगी, नेक्स्ट लाइन में यहाँ डाल देगी। उसके बाद फिर ये ऊपर जाएंगे, आ, फिर यहाँ से कंट्रोल ऊपर जाएगा, फिर आई की जो लास्ट वैल्यू थी फाइव वो बढ़ जाएगी, यानी कि वो क्या हो जाएगी सिक्स हो गई। और यहाँ पे क्या होगा देखो सिक्स सिक्स से छोटा नहीं है, तो यहाँ पे ये जो loop है ये भी टर्मिनेट हो जाएगा, ठीक है। तो ये loop पूरा टर्मिनेट हो जाएगा और आपका आउटपुट आ जाएगा ये, ठीक है। तो इस तरीके से हमने देखा ड्राई रन करके किस तरह से आई की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज़ के लिए जे की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज़ जनरेट हुई और हमारा फाइनली क्या हो गया, पैटर्न प्रिंट हो गया। तो यहाँ पे कुछ नहीं करना है, हमें बस यही एडजस्ट करना है कि किस तरीके से loop चलेंगे कि हमारा जो पैटर्न है वो प्रिंट हो जाए, ठीक है। यही हमारे को यहाँ पे लॉजिक लगाना है। अब देखो ये loop यहाँ स्टार्ट हुआ, ख़त्म कहाँ हुआ, ये यहाँ पे ख़त्म हुआ। ये दोनों देखो, ये for loop और ये प्रिंट दोनों इंडेंशन को फॉलो कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये दोनों किसके कंट्रोल में है, ये इस loop के कंट्रोल में है, ठीक है। ये वाली जो प्रिंट स्टेटमेंट है ये किसके कंट्रोल में है, ये इस for loop के कंट्रोल में है, ठीक है, क्योंकि ये यहाँ पे इंडेंशन को फॉलो कर रही है। अब देखो ये प्रिंट स्टेटमेंट जो है ये इसके पैरेलल है इस वाले for loop के, तो इसका मतलब ये इस ये लाइन जो है, ये वाला जो प्रिंट है ये किसके कंट्रोल में है, ये इस for loop के कंट्रोल में है, ना कि इस for loop के, ठीक है। तो ये जो इनर वाला for loop है वो यहाँ से लेके यहाँ तक है, और जो ये है इसकी पूरी ये सारा जो इंस्ट्रक्शन है ये सब इसके अंडर में है। तो ये है नेस्टेड for loops, ठीक है। एक for loop के अंदर दूसरा for loop, तो कैसे काम करते हैं ये हमने देख लिया यहाँ पे ड्राई रन करके, ठीक है। तो एक पैटर्न हमारा बन गया। इसी तरीके से यहाँ पे बहुत सारे पैटर्न्स हैं यहाँ पे, ठीक है, बहुत सारे पैटर्न्स हैं, हम कोई भी पैटर्न बना सकते हैं। अगर हमने एक पैटर्न को सीख लिया कि कैसे बन रहा है तो हम कोई भी पैटर्न को डिज़ाइन कर सकते हैं, ठीक है।
तो नेक्स्ट पैटर्न देख लेते हैं यहाँ पे, ये पैटर्न 14 है, इसको डिज़ाइन करके देखते हैं कैसे बनेगा ये, ठीक है। तो उसके लिए हमने यहाँ पे ये कोड लिख लिया है, यहाँ पे आई और इन रेंज सिक्स से स्टार्ट किया हमने इसको और कहाँ तक चलाया, जब तक ये वन से बड़ा रहेगा। ओके, जब तक ये वाली वैल्यू जो है आई की वन से बड़ी रहेगी और इसमें डिक्रीमेंट हो रहा है, एक एक स्टेप इसमें कम होगा। फिर जे है, जे की स्टार्टिंग वैल्यू वन है और कहाँ तक चलेगा ये आपका जो भी यहाँ पे आई की वैल्यू रहेगी उससे एक कम तक चलेगा। ओके, जब अगर स्टार्टिंग वैल्यू सिक्स है तो ये वन से लेके फाइव तक चलेगा, फिर ये घटेगा एक और तो ये वन से लेके फोर तक चलेगा, इस तरह के तरीके से ये चलता रहेगा, ठीक है। इसको रन करके देखते हैं एक बार। तो जब हमने रन किया तो ये पैटर्न हमारे सामने आ गया। Okay, one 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 two three four, फिर one two three four, one two three, one two one, ठीक है। तो इसमें जो ध्यान देने वाली बात है वो ये है कि जो इसमें आउटर loop होता है ये डिसाइड करता है हमारा नंबर ऑफ़ रोज़, कितनी नंबर ऑफ़ रोज़ है हमारी। जैसे वन रो ये है, टू सेकेंड रोज़ ये है, थर्ड रोज़ ये है, ठीक है, फोर्थ रोज़ ये है और फिफ्थ रोज़ ये है। और जो इंटरनल loop है वो क्या डिसाइड करता है, हमारे कॉलम्स को डिसाइड करता था। फर्स्ट कॉलम ये है, सेकंड कॉलम ये है, थर्ड कॉलम ये है, फोर्थ और ये फिफ्थ कॉलम है। तो ये देखिए कॉलम जो है ना घट रहे हैं, ठीक है। तो हमें सेकंड loop का इस तरीके से एडजस्टमेंट करना है, इस तरह से उसमें लॉजिक लगाना है कि वो घटे, ठीक है, वो इस तरीके से एडजस्ट हो कि इस तरीके से प्रिंट हो पाए, ठीक है। तो हमने यहाँ पे लॉजिक लगाया है ताकि वो इस तरीके से प्रिंट हो सके। अच्छा, यहाँ पे अगर मैं जे की जगह स्टार लिख दूँ यहाँ पे तो स्टार वाला बन जाएगा, ठीक है, उसमें तो कुछ नहीं है, ठीक है। ये देखिए अगर मैं इसको यहाँ पे इस तरीके से प्रिंट करता हूँ तो ये देखिए ऊपर ये ऐसे प्रिंट हुआ क्योंकि मैंने जे की वैल्यू प्रिंट कराई थी। यहाँ पे मैंने पैटर्न डाल दिया तो ये पैटर्न की फॉर्म में प्रिंट हो गया। ओके, अगर मैं यहाँ पे आई की वैल्यू प्रिंट कराता हूँ तो आई की वैल्यू प्रिंट हो जाएँगी, जो भी आई की वैल्यू होगी। ये देखिए six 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 five five four four three three two two, इस तरीके से। ओके, तो इस तरह से अलग अलग पैटर्न बन सकते हैं। बस हमें क्या करना है, आई और जे की वैल्यू जो यहाँ पे जो loop है यहाँ पे एडजस्ट करनी है इस तरीके से कि हमारा पैटर्न बन जाए। ओके, ठीक है। तो यहाँ पे एक और प्रोग्राम है और ये क्या बनाएगा इसको रन करके देख लेते हैं क्या पैटर्न हमारा प्रिंट होगा। ये देखिए यहाँ पे एक स्क्वायर प्रिंट हो गया इस तरह से, one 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 two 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 three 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 four four five five, ठीक है। अगर इसकी जगह मैं आई की वैल्यू की जगह यहाँ पे पैटर्न डाल दूँ, कोई भी सिंबल डाल दूँ, सपोज करो एस टी की डाल दूँ, तो क्या प्रिंट हो जाएगा इसका जो है स्क्वायर प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। तो पहले ये प्रिंट हुआ, अब ये प्रिंट हो गया, ओके। तो यहाँ पे अगर मैं जे डालूँगा तो जे की वैल्यू भी हालाँकि वही चल रही है। अब देखो ये loop जो है इसको समझिए आप। तो आउटर जो loop है हमने पहले भी बताया कि ये क्या डिस ये क्या प्रिंट कर, क्या कंट्रोल करता है, ये आपकी रोज़ को कंट्रोल करता है। तो पहले सबसे पहले पैटर्न में ये देखिए कि कितनी रोज़ है। अगर आपको बनाना है इसे तो सबसे पहले ये चेक करो कितनी रोज़ है। तो one two three four five, यानी कि हमें आउटर loop को कितने टाइम चलाना है, फाइव टाइम चलाना है, ओके। तो फाइव टाइम चलाना है तो हमने यहाँ पे डिसाइड कर दी कंडीशन, वन से चलेगा और सिक्स से एक कम यानी फाइव तक चलेगा, one two three four five. Second इसमें ये है डिसाइड करने का कि आपके कॉलम कितने हैं। देखो कॉलम कितने हैं, one two three four five, ठीक है। और कॉलम घट नहीं रहे, ठीक है, सारे कांस्टेंट है, पूरे पूरे बने। इनर जो loop है ये कॉलम को डिसाइड करता है, ओके, कॉलम को डिसाइड करता है। तो कॉलम इसमें घट नहीं रहे हैं, ठीक है। तो स्क्वायर पैटर्न बनाना है हमें, तो इसमें भी हमें क्या चाहिए, वन से लेके ये भी चलाना हमें कहाँ तक, पूरा फाइव तक, ठीक है। तो हमने इस तरीके से कंडीशन यहाँ पे डिसाइड कर दी और कंडीशन डिसाइड कर दी, इसको रन किया तो ये पैटर्न हमारे सामने निकल के आ गए। अब इसमें जब जे आई की वैल्यू प्रिंट कराई तो ये प्रिंट हो गया, जब ये पैटर्न प्रिंट कराया तो ये पैटर्न प्रिंट हो गया, ठीक है। तो इसको समझना बहुत ज़रूरी है कि ये आउटर loop क्या कंट्रोल कर रहा है, इनर loop क्या कंट्रोल कर रहा है, तो उसके हिसाब से हमारे पैटर्न प्रिंट होंगे, ओके। एक और पैटर्न देख लेते हैं यहाँ पे, जैसे ये है पैटर्न 28, ओके, या पैटर्न 32 है, तो इसको कैसे बनाना है, ठीक है। तो इसको बनाने के लिए ये कोड यहाँ पे लिखा है, इसको एक बार रन करके देखते हैं क्या आउटपुट जनरेट होता है, ठीक है। तो ये देखिए इस तरीके से जनरेट हो गया। अब यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे चेंज कर दूँ, यहाँ पे मैं कहूँ कि जे प्रिंट करो और यहाँ पे मैं कहूँ कि ये सी प्रिंट करो, तो देखते हैं क्या प्रिंट होता है, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से पैटर्न प्रिंट हो गया। जब हमने स्टार प्रिंट कराया यहाँ पे तो ये प्रिंट हो गया, और जब हमने ये प्रिंट कराया वन टू थ्री फोर, ये इस तरीके से, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे एक इस पैटर्न को प्रिंट करने के लिए एक for loop का पेयर ये है और एक for loop का पेयर ये है, ठीक है। पहले ये प्रिंट होगा कम्प्लीटली, ठीक है। अगर हम देखते हैं कि ये ऊपर वाला क्या प्रिंट करता है, इनको इसको कमेंट कर लेते हैं इस लाइन को, ठीक है। तो ये ऊपर वाला ये प्रिंट करेगा, ये देखिए सिर्फ ये वाला पैटर्न प्रिंट हुआ, ओके, ये प्रिंट पैटर्न हुआ, ओके। उसके बाद आ, हमारा जो नीचे वाला जो loop है, जो for loop के जो पेयर है, वो क्या प्रिंट करेगा उसको देख लेते हैं।
ठीक है, इस तरह से प्रिंट हुआ। तो ये वन टू से स्टार्ट हुआ, ये वन से स्टार्ट नहीं हुआ, ये वन टू फिर one two three, one two three four, one two three four, ठीक है। तो इस तरह से ये इंडिपेंडेंटली ऐसे प्रिंट हो रहे हैं। तो एक साथ जब इनको रन करेंगे तो वो हमारा जो पैटर्न है वो बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने वैल्यूज़ जो है इस तरीके से एडजस्ट की हैं कि हमें एक तो मिनिमम वेरिएबल्स का इस्तेमाल करना है, ठीक है। वही वेरिएबल्स जो हमने बनाए हैं बस उन्हीं को, उन्हीं की वैल्यू में एडजस्टमेंट करके जो है लॉजिक लगा के जो प्रिंट, जो हमारे पैटर्न है उनको प्रिंट करना है, ठीक है। तो इसको अगर आप रन थ्रू इसको ड्राई रन करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। ऊपर वाले को अलग ड्राई रन कीजिए, नीचे वाले को अलग ड्राई रन कीजिए, तो आपका समझ में आ जाएगा कि किस तरह से ये जो हमारा जो पैटर्न है प्रिंट हो रहा है, ठीक है। तो एक ये भी है। चलिए इसमें एक पैटर्न और देख लेते हैं। यहाँ पे ये पैटर्न नाइन है, ओके, एक पिरामिड बना हुआ है ये, A B A B C A B C D A B C D, ठीक है। तो इसको देख लेते हैं हम कैसे इसको प्रिंट करेंगे, ओके। उसके लिए यहाँ पे एक, यहाँ पे जो ये कोड है यहाँ पे लिखा हुआ है, पहले इसको रन करके देखते हैं क्या ये बना रहा है वो चीज़ जो हमें चाहिए, ठीक है। तो अभी ये इस तरीके से प्रिंट कर रहा है, ओके। तो एक्चुअली यहाँ पे कॉम्बिनेशन है दो ट्रायंगल्स का, उसको भी देख लेते हैं, ठीक है। ये देखिए, एक तो ये आपका जिसमें ये एंड सिंबल प्रिंट हुआ है, और एक है आपका ये स्टार वाला, ठीक है। तो दो हैं यहाँ पे, इसकी जगह मैंने ब्लैंक कर दिया तो आपका प्रिंट हुआ यहाँ पे ये सिंबल, ये वाला ट्रायंगल, ओके। इस पे हल्का सा मैं अगर यहाँ पे गैप दे देता हूँ तो आपका पिरामिड भी प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे पैटर्न है एक, यहाँ पे एक और पिरामिड वाला ये, तो आपका ये प्रिंट हो गया, ओके। अब इसमें एक्चुअली में क्या है कि हमने देखो यहाँ पे for loop जो है रेंज 70 से ले रखी है और 65 तक इसको रन किया है, फिर 65 से इसको स्टार्ट किया है जे को। तो ये ऐसा इसलिए है कि ये हमें मालूम है जो अस्काई वैल्यू होती है ए की, कैपिटल ए की, वो क्या होती है, वो होती है आपकी 65 होती है, ठीक है। तो अब हम उसको प्रिंट कराते हैं, ठीक है। जैसे जे, जे की 65 है तो उसका कैरेक्टर क्या प्रिंट होगा, ठीक है। तो ये देखिए इसको प्रिंट कराते हैं हम, ये देखिए इस तरह से आउटपुट आ गया इसका, ठीक है। A B C D A B C D A B C A B, ठीक है। तो 65 होता है आपका ए का, फिर 66 होता है बी का, फिर 67, 68, 69 ई का 69, ठीक है। तो loop का एडजस्टमेंट है वो कहाँ से कहाँ तक चलाना है, ठीक है। ये लॉजिक है कि भाई हमें ये loop इस loop से कंट्रोल करना है, ठीक है, तो हमने ये प्रिंट कर दिया। नेक्स्ट वाला जो आपका जो ये loop है के है, ये स्टार जो प्रिंट कर रहा है, ठीक है, अगर मैं इसका ये गैप हटा दूँ यहाँ पे तो ये इस तरीके से प्रिंट करेगा। ठीक है, पहले ये, ठीक है, हमने ये भी प्रिंट कराया इसी से, फिर ये प्रिंट कराया और फिर हमने गैप हटाया तो ये इस तरीके से प्रिंट कर रहा है। ओके, अब हम चाहते हैं कि ए बी सी डी का जो पिरामिड है वो प्रिंट हो जाए। ठीक है, तो यहाँ पे भी हम सी एच आर फ़ंक्शन को यूज़ इस्तेमाल करेंगे और यहाँ पे प्रिंट करा लेंगे अपना क्या, के। ठीक है, के को प्रिंट करा लेंगे और देखते हैं क्या प्रिंट होता है। ये देखिए अब ये प्रिंट हुआ है, A B C D E तक तो ये है, ये जो यहाँ तक प्रिंट हुआ। फिर स्टार की जगह पे फिर ए है, फिर डबल स्टार की जगह पे A B A B C A B C D. Okay, अगर हम इसको एज ए पिरामिड प्रिंट कराना चाहें तो यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस दे दीजिए। ठीक है, तो आपका जो है यहाँ पे ये देखिए ये A B A B C A B C D, ठीक है, इस तरीके से ये प्रिंट हो गया है। ओके, और अब देखिए ये इस तरीके से प्रिंट हो गया। अब अगर मैं चाहता हूँ कि ये पिरामिड की फॉर्म में दिखे मुझे, तो मैं पहले वाले में स्पेस प्रिंट करा लेता हूँ। ठीक है, अभी तो ये एम्प्टी स्ट्रिंग है, इसमें एक स्पेस दे देते हैं, एक स्पेस दिया और ये प्रिंट हो गया आपका पिरामिड। ठीक है, तो ये पिरामिड प्रिंट हो गया जो हम प्रिंट कराना चाहते थे, A B A B C D. ठीक है, तो एक ही प्रोग्राम में हमने बहुत सारी चीज़ें प्रिंट करके देखी है ना, स्टार का, पिरामिड और ट्रायंगल, तो ये सब पॉसिबल है। बस हमें लॉजिक लगाना आना चाहिए कि कैसे लॉजिक लगाना है, कैसे हमें नेस्टेड loop को कंट्रोल करना है। ठीक है, तो यहाँ पे देखो ये सेवेंटी से लेके सिक्सटी फाइव तक है, तो हमने कहा कि भाई पहला जो है आ, पहला जो है आपका सिक्सटी फाइव से चले और सेवेंटी तक, फिर वो फिर सिक्सटी फोर होगा, फिर सिक्सटी फिर सेवेंटी होगा, फिर अगली बार जो इसकी आई की वैल्यू घट जाएगी सिक्सटी नाइन हो जाएगा। तो ये इस तरीके से प्रिंट करेगा। यहाँ पे हमें के चाहिए था, पहले हमें ए चाहिए था, फिर ए बी चाहिए था, तो सिक्सटी फाइव से स्टार्ट हो और टी को हमने सिक्सटी सिक्स कर दिया, तो सिक्सटी फाइव से सिक्सटी सिक्स एक बार चला, तो यहाँ पे उसकी कैरेक्टर वैल्यू प्रिंट कर दी, तो ए प्रिंट हुआ। फिर अगली बार टी में हमने यहाँ पे प्लस करा रखा है, ठीक है, तो अगली बार ये सिक्सटी सेवन हो गई, तो ये सिक्सटी फाइव सिक्सटी सिक्स, ये ए सिक्सटी फाइव है आपका, ये सिक्सटी सिक्स है, तो सिक्सटी सेवन तक चल गया। फिर इसी तरीके से अगली बार सिक्सटी एट हो गया, तो ये हो गया sixty five sixty six sixty seven, ठीक है। फिर ये टी फिर बढ़ा, फिर ये हो गया सिक्सटी एट, फिर sixty five sixty six sixty seven sixty eight, ठीक है? तो इस तरह से टी की ये वैल्यूज़ बढ़ रही हैं और ये प्रिंट हो रहा है हमारा। तो आप इसको भी देखें एक बार। तो इनको प्रैक्टिस करें आप, इनको बनाएँ खुद से, कोशिश करें तो आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी, है ना? और आपका जो कंट्रोल है, जो कंसेप्ट है, जो नेस्टिंग लूप्स में, वो आपका अच्छा हो जाएगा। ओके?